सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन।
Karnal में निजी स्कूल संचालक और अभिभावकों ने बीजेपी सांसद संजय भाटिया से मुलाकात की और अपनी समस्याओं से अवगत कराया। इसी को लेकर MH1 prime के संवाददाता कमल कुमार ने बीजेपी सांसद संजय भाटिया से खास बातचीत की।
Karnal से सांसद संजय भाटिया जी इस समय हमारे साथ बने हुए हैं, ये सीधा उन्हीं से बातचीत करेंगे। सर, क्या कहेंगे, लगातार आप सप्ताह में 3 दिन लोगों की समस्याएं सुन रहे हैं, काफ़ी लोग संतुष्ट होकर जाते हैं, क्या कहना चाहेंगे?
Thank you, ये आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको लगता है कि लोग संतुष्ट हो रहे हैं, मैं पूरा जीवन इसी काम में ही रहा हूँ, लोगों के साथ मिलने में जुलने में। मैं जो बेस्ट पॉसिबल है, किसी की समस्या मौके पे हल होने वाली है मौके पे करता हूँ, कभी बाद में किसी को किसी समस्या को परस्यू करना होता है मैं करता हूँ। और मुझे अब तो मैं केवल 3 दिन Karnal और पानीपत में नहीं, अब विधानसभा अनुसार भी दोपहर बाद, जैसे मैं अब नीलोखेड़ी जा रहा हूँ, वहाँ नीलोखेड़ी के लोगों को मिलूंगा। मैं नहीं चाहता कि नीलोखेड़ी के लोगों को Karnal भी आना पड़े, मैं नीलोखेड़ी में ही उनको मिल के समस्या हल करूँ। लेकिन मुझे थोड़ी सी एक समस्या आ रही है कि मैं सुबह यहाँ पर 10 बजे से बैठा हूँ, जितनी संख्या लोग यहाँ से काम करा के चले गए, फ़ोन करा के चले गए, उससे भी ज़्यादा संख्या में फिर लोग यहाँ पर आप देख सकते हैं खड़े हैं। लेकिन मुझे इस चीज़ में आनंद आ रहा है कि मैं एक तरह से सोचता हूँ ये मेरे लिए बड़ा परमात्मा का आशीर्वाद है कि मैं किसी के काम आ सकूँ, किसी के लिए कुछ कर सकूँ।
सर, निजी स्कूल वाले संचालक मिले हैं और अभिभावक भी मिले हैं, क्या आश्वासन दिए?
ऐसे मुझे पहले निजी स्कूल वालों ने ज्ञापन दिया था, फिर मेरे पास अगले दिन अभिभावक संघ ने आके ज्ञापन दिया था, और आज मैंने उन दोनों पक्षों को इकट्ठे बिठा दिया। और आपने अभी उनका इंटरव्यू भी सुना कि दोनों पक्ष सेटिस्फाई हैं। एक नई शुरुआत मैं समझता हूँ Karnal के अंदर कम से कम हुई है, और इसी Karnal से प्रेरणा और प्रांत के जो ज़िले हैं वो भी लेंगे। इकट्ठा बैठना शुरू हो गया, समस्याएँ सुनी, एक दूसरे की समझी, एक्सेप्ट की, जहाँ एक दूसरे से चूक हुई थी वो चूक भी मेरे ख्याल दूर हुई। बैठे दो पक्ष थे, जब बाहर निकले सब एक पक्ष के थे। मुझे इस बात की बड़ी खुशी है कि ये उन्होंने क्रेडिट मुझे दिया कि आपने ये पहल करी है और ऐसी मीटिंग कभी हमारी पहले नहीं हुई। ये मैं परमात्मा का शुक्र मानता हूँ कि आज ये एक अच्छी शुरुआत हुई। वैसा
सर, आखिरी सवाल, बात करें तो युवाओं की, सर युवाओं के लिए कितना रोजगार अब हरियाणा सरकार का, हालांकि Corona काल चला हुआ है, कब तक युवाओं को रोजगार अवसर प्रदान किए जाए?
देखिए, मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर माननीय नरेंद्र मोदी जी ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया है, जो 20 लाख करोड़ का पैकेज उन्होंने दिया है, जिससे उन्होंने लोकल के लिए वोकल होने के लिए कहा है, जिसका अर्थ सीधा सीधा ये है कि अपने देश में ही अब स्वदेशी जो है चीज़ों का उत्पादन होगा, उद्योग स्थापित होंगे। मैं सब लोगों से एक ही प्रार्थना करूंगा कि मेरे पास अधिकतर लोग जो आते हैं वो डीसी रेट वाले आते हैं, उनसे हाथ जोड़ के निवेदन है कि डीसी रेट की होड़ में मत पड़ें, कुछ ना कुछ छोटा मोटा कारोबार अपना शुरू करें, स्वयं भी रोजगार करें और 4 दोस्तों को उस रोजगार के अंदर सम्मिलित करें, क्योंकि ऐसी काफ़ी योजनाएं बैंकों की और लोगों की सुविधाएं लोगों को मिल सकती हैं। थोड़ा उस तरफ कदम बढ़ाएंगे तो मैं समझता हूं कि रोजगार का सही सृजन अपने कारोबार से ज़्यादा हो सकता है। डीसी रेट की अपना काम छोड़ के भी, घर का काम छोड़ के भी हम डीसी रेट के पीछे भागते हैं। मैं तो आज के युवाओं को ये एक प्रार्थना करना चाहूँगा। वैसे।
हमारे साथ Karnal से सांसद संजय भाटिया, उनका साफ तौर पर जहां निजी स्कूल के संचालक सांसद संजय भाटिया से मिले थे, वहीं अभिभावक एकता मंच के भी लोग सांसद संजय भाटिया से मिले थे और यहां पर सांसद संजय भाटिया को उन्होंने आश्वासन दिया है कि हर एक बच्चे की पूरी मदद की जाएगी। Karnal से MH1 news के लिए कमल की रिपोर्ट।